दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Yogdarshan के जो सूत्र हैं उनके माध्यम से जो Pran sadhna है, जो प्राणायाम की साधना है, उसको अपने जो दैनिक जीवन में हम कैसे उससे लाभ प्राप्त कर सकते हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो Yogdarshan में जो सूत्र है, देश बंध चित्तस्य धारणा, अर्थात स्थान विशेष पर जो अपना चित्त है, अपना मन है, वहाँ पर ध्यान लगाना, उसी पर ही अपने मन को टिकाना ही क्या है, धारणा। ऐसा महर्षि पतंजलि ने Yogdarshan में सूत्र में लिखा है कि अपने स्थान विशेष पर जो चित्त को लगाना ही क्या है, धारणा है। यह प्रारंभ में बहुत ही कठिन होगा, लेकिन धीरे धीरे अभ्यास से हम इसको प्राप्त कर सकते हैं, इस धारणा को। तो किसी भी चीज़ की धारणा है जो योग में, तो इसकी चर्चा की गई धारणा में। लेकिन हम योग के बारे में जो हम बात करते हैं कि इसका हमारे जो दैनिक जीवन में, एक सामान्य व्यक्ति के जीवन में इसका क्या लाभ है, तो इसका सामान्य व्यक्ति के जीवन में बहुत बड़ा लाभ है। इसका लाभ ये है कि धारणा करने से मनुष्य अपने अंतर मन को जानेगा, अपने आप को जानेगा। आज हर कोई दूसरों के बारे में बुरा कहता है, यानी उसको अपने से निम्न मानता है और स्वयं को महान बनाना चाहता है और महान मानता है कि मैं सबसे ही सर्वश्रेष्ठ हूँ, कि मैं सबसे श्रेष्ठ हूँ और अन्य सभी निकृष्ट हैं। यही सोच मनुष्य को सबसे जो निम्न कोटि का बना देती है कि जिसके भीतर ये सोच है कि मैं बड़ा और बाकी सब छोटे, यह सोच मनुष्य को सबसे निम्न बना देती है। इसलिए अपने आप को जानना, पहले अपने आप को जानेंगे तभी हम संसार को जानेंगे, और अपने आप को जानेंगे तो अपने आप को हम जीत जीत पाएंगे अपनी व्याधियों से, अपनी जो भी इंद्रियां हैं, यानी अनावश्यक जो भी और अशुभ कर्म हैं उनसे रोक पाएंगे। उनको रोकने के लिए इंद्रियों को जीतना होगा, और इंद्रियों को जो जीत लेगा वो मनुष्य स्वयं को जीत सकता है, और जो अपने आप को जीत लेगा वही संसार को जीत सकता है। बड़े बड़े विजयी व्यक्ति हुए, लेकिन कोई संसार को जीत नहीं सका। जिसने अपने आप को जीत लिया वो सारा संसार जीत लेता है। इसलिए पहले अपने आप को जीतना होगा, अपने आप को जानना होगा, तभी हम पूरे संसार को जान पाएंगे। आज हर कोई मनुष्य अपने बारे में सुनाना चाहता है कि हर कोई व्यक्ति मेरे बारे में सुने, हर जगह संसार में मेरी चर्चा हो, मेरा ही नाम हो, लेकिन कोई किसी के बारे में सुनता नहीं है। लेकिन जो सुनता है, अर्थात इसके बातों के पीछे बहुत बड़ा एक जो रहस्य छिपा हुआ है अध्यात्म का।
जो अपनी बातें सुनता है, यानी किसी के बारे में सुनता है लेकिन अपने अपनी नहीं सुनाना चाहता, अर्थात उसमें धैर्य है व्यक्ति में, जो धैर्यशाली है संसार में वही सफल हो पाता है। और ये बात इसलिए मैंने कही कि हर कोई सुनाना चाहता है लेकिन सुनता नहीं, लेकिन जो सुनता है अर्थात जो धैर्य रखता है वही सफल व्यक्ति बनता है और वही एक दिन अवश्य सफल हो, होता भी है। ऐसे अनेक उदाहरण हैं हमारे जो इस भारत धरा पर अनेक व्यक्तित्व हुए हैं, अनेक आदर्श हुए हैं, अनेक आइकन हमारे यहाँ पर, रोल मॉडल हमारे ऐसे भरे पड़े हैं पूरे भारतवर्ष में, तो यानी विदेशों में तो इसकी बहुत कमी है, लेकिन हमारे यहाँ पर बहुत ही ऐसे रोल मॉडल हैं। तो इसलिए अपने आपको जानना है तो हमें योग में जाना होगा, और योग जाने के लिए जो Yogdarshan में महर्षि ने जो सूत्र दिए हैं उनको जानते हुए अपने जीवन में उनकी धारणा करनी होगी। जो देशबद्ध चित्तस्य धारणा के सूत्र के माध्यम से हमने जाना कि किस प्रकार से हम इसे अपने जीवन में लागू कर सकते हैं, इसे अपने जीवन में आचरण कर सकते हैं, क्योंकि आचरण की बहुत बड़ी महिमा है, इसकी भी चर्चा हम करेंगे। आचरण यानी बिना आचरण के चाहे हम किसी भी ज्ञान को प्राप्त कर लें, चाहे हम चारों वेदों के ज्ञाता हो जाएं, लेकिन जब तक किसी बात का, किसी ज्ञान की हम अपने भीतर उसका आचरण नहीं करेंगे, अपने ऊपर लागू नहीं करेंगे, अपने ऊपर अप्लाई नहीं करेंगे, उसको फॉलो नहीं करेंगे, तो तब तक उसका न कोई लाभ होगा और न ही उसको पढ़ने का प्रयोजन होगा। वह केवल केवल समय की बर्बादी हो जाएगी और न ही इससे हमारा जीवन भी बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि मनुष्य का जीवन बहुत बड़ा अनमोल है और मनुष्य का जन्म है जो कई दिव्य कर्मों के, कई सत कर्मों के पश्चात ही मिल पाता है। तो इसलिए जो Yogdarshan में योग के सूत्र हैं उनको अपने जीवन में हम उसकी ध्यान करें, उनको याद करें, उनको जीवन में अपने आचरित करें, तभी जाकर हमारा जीवन सफल होगा। और हमारा जीवन सफल होगा तो हम अपने अपना और अपने आसपास का, अपने समाज का, अपने देश का हम जो जीवन अच्छा बनाएंगे और इसका विकास भी कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हमने इतना ही, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।